हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा उन homoeopathic medicines के बारे में जिसको लेने से आप अपने अस्थमा की कंप्लेंट्स को नेचुरली बिना किसी साइड इफ़ेक्ट्स के ठीक कर सकते हैं। सबसे पहली मेडिसिन का नाम है, one of the most popular medicine है होम्योपैथी की, arsenic album. No doubt COVID-19 के सीजन में आपने इस मेडिसिन को बहुत बार सुना भी होगा मिनिस्ट्री ऑफ आयुष की तरफ से। ये मेडिसिन रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के लिए काफ़ी अच्छी मेडिसिन मानी जाती है। इवन अस्थमा के लिए ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा कारगर सिद्ध होती है। अगर आपकी अस्थमा की कंप्लेंट्स कोल्ड सीजन में ज़्यादा होती है या कोल्ड चीज़ों को खाने से ज़्यादा होती है तो आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। अगली मेडिसिन का नाम है नेट्रम सल्फ। नेट्रम सल्फ वो मेडिसिन है जिसमें आपकी अस्थमा की जो दिक्कत है वो ह्यूमिड इन्वायरमेंट में या ह्यूमस वाले मौसम में ज़्यादा हो जाती है। ऐसी कंडीशन के लिए नेट्रम सल्फ मेडिसिन बहुत अच्छी सिद्ध होती है। अगली मेडिसिन का नाम है उकाइलेप्टस ग्लोबुलस। उकाइलेप्टस ग्लोबुलस वो मेडिसिन है जिसमें अगर आपको कॉमन कोल्ड है या इन्फ्लुएंजा है, उस कंडीशन में अगर आप उकाइलेप्टस ग्लोबुलस लेते हैं तो आपकी अस्थमा की कंप्लेंट भी ठीक होएगी और साथ ही साथ आपकी इन्फ्लुएंजा और कॉमन कोल्ड वाली कंप्लेंट भी ठीक हो जाएगी। इससे अगली मेडिसिन की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है एड्रेनालिन। एड्रेनालिन दवाई है जो आप जब ले सकते हैं जब आपका अस्थमा का अटैक काफ़ी वायलेंट आए, काफ़ी एक्यूटली आए। ऐसी कंडीशन के लिए एड्रेनालिन मेडिसिन काफ़ी कारगर सिद्ध होती है। लास्ट मेडिसिन का नाम है ब्लैटा ओरिएंटेलिस। ब्लैटा ओरिएंटेलिस वो मेडिसिन है जो आप आर्सेनिक एल्बम के साथ ले सकते हैं। अगर आपकी अस्थमा की दिक्कत कोल्ड या कोल्ड थिंग्स खाने के कारण ज़्यादा हो जाती है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, उस कंडीशन में आपको आर्सेनिक एल्बम लेनी है, लेकिन साथ साथ आप ब्लैटा ओरिएंटेलिस को उसमें जोड़ सकते हैं। ब्लैटा ओरिएंटेलिस आर्सेनिक एल्बम के एक्शन को काफ़ी हद तक इंक्रीज कर देती है और काफ़ी हद तक इफेक्टिव कर देती है। I hope जो भी मैंने मेडिसिन आपको बताई है उसको आपने नोट डाउन किया होगा। खाने का तरीका क्या है, और अगर आपको और भी कोई क्वेरी या इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you.